हेई गाइस आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है और आज मैं शिखाने वाली हूँ आप लोगों को कैसे घर पे ही टेस्टी मटन जोल बना सकते हैं यहाँ पी आपको मसाले के लिए लेना है लसून अद्रक प्याच और ग्रीन चिलिस उसका पेस्ट बनाना है उसके बाद आ आपको लेना है एक टमाटर बड़ा टमाटर और यहाँ पे मीठ है रेडी मटन यहाँ पे आपको लेना है तेज पता उसको आपको मस्टर्ड ओयल में फ्राइ करना है उसके बाद आपको प्यास डान लाएं जैसे दिखा रहे है अब जब प्यास का कलर थोरा गोल्ड़न व अब जो मसाला पेस्ट हमने तयार करके रखा है उसमें हम एड करेंगे थोड़ा लाल मिर्च और उसके बाद जीरा पाउडर आप्टर फाइब मिनेस फ्राय है हमारा मटन ऐसा दिखेगा अब हमको एड करना है इसमें मसाला जो हमने रेडी करके रखा था और उसके उपर आ आपको जो बड़ा टमटर लिया है आपने उसको काटके लगाना है अब इसमें एड करना है आपका फ्राइड हुआ आलू और जो लसून हमने फ्राइड किया था उसको एड करके ऐसे चलाना है अब हम यूज कर रहे हैं थोड़ी सी गरम मसाला अभी हम यूज करेंगे थोड़ा वाटर यूज करके पान यूज करके बॉल करना है आप्टर डाट आपको लेना है एक प्रेसल कुकर उसमें आपको इसको ट्रांसफर करना है कडाई का जो मतन है उसको प्रेसल कुकर में डालना है और आपको लगाना है दो सीटी तो आपका मतन जोल टेस्टी मतन अब रेडी है खाने के लिए तो आप देख सकते कितना टेस्टी बनाए आज का ये रेसिपी आप लोग को कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा और आप लोग भी जरूर ट्राइ किजिएगा ये रेसिपी घर पे ब एमेंट, कर दो आप लोगा अगर दिय है जो आब वे तो मेंट रेसिपी आप लोगा ड्राई मेंट लोगा झाहँ कि अपे है।